हेलो इस्टुडेंट, आज हम नाइन्थ क्लास हिस्ट्री के तिसरे चैप्टर, नास्सिवाद और हिटलर के उदै के तिसरे वीडियो में है, पिछले वीडियो में हमने देखा मौत का सिलसिला कैसे पहले दुसरे और तिसरे चरण में चला, अब हम देखेंगे कि नास्सी समा की स्तापना के लिए बच्चों को नास्सिव विचारधारा की घुटी पिलाना बहुत जरूरी है, और इस सब कारेकरम के तहत उन्होंने बच्चों को बच्चपन से ही नास्सिव विचारधारा की घुटी पिलाना सुरू कर दिया, इसकुल से ये कारेकरम सुरू किया गया इसकुल से अभ्यान चलाया गया, इसकुलों में सुधी करण अभ्यान चलाया गया, यनि कि यहूदी सिक्षक, यहूदी बच्चों को इसकुल से निकाल दिया गया, अवांचित दिखने वाले जो बच्चे थे या जो सिक्षक थे, उन सब को अलग करके बाद में गैस चैंब वह वफादार बनना सिखाया जाता था और यहुदियों से नफरत वह हिटलर की पूजा करें इस तरह के उन्हें सिख्छा दी जाती थी बच्चों में हिंसात्मक वह आकरामकता की भावना पैदा की गई उन्हें इस तरीके के खेल लाये जाते थे जिससे वह आकरामक बने जै देसता लेनी पड़ती थी और फिर 18 साल के उम्र में लेबर सर्विस यानि कि स्रम सेवा में सामिल हो जाते थे और बाद में सेना में काम करना पड़ता था ये सभी युवाओं के लिए बहुत जरूरी था इस तरह से युवाओं के मन मस्तिस यहूदियों के खिलाफ विचार गलत भावनाएं बचपन से ही भड़ दी जाती थी अब हम देखते हैं कि नासी जो समाज था वहां महिलाओं की क्या इस्तिती थी अगर हम फ्रांस की महिलाओं से उनका कंपैरिजन करते हैं बच्चों तो हम देखते हैं फ्रांस में महिलाओं ने क्रांती में बढ़ चड़ भी ले रखी थी इसके विपरीज जर्मनी में ये बताया जाता था कि औरते बुनियादी तोर पर मर्दों से भिन होती है औरतों और मर्दों को एक समान अधिकार की बात करना गलत है ये हो ही नहीं सकता लड़कों को आकरामक मर्दाना और पत्थर दिल होना सिखाया जाता था जबकि लड़कियों को अच्छी मा, सुध आरे रक्त वाले बच्चों को जनम देना, यहूदियों से दूर रहना, घर समालना और बच्चों को बच्चपन से ही नासी मुल्य मानेताओं की सिख्षा देने का दाईत्तू दिया जाता था कहा जाता था ये काम महिलाओं का है उनको दंडित किया जाता था जबकि नासी तोर पर वांचित दिखने वाले बच्चों को यानि कि सुध आरे रक्त वाले जर्मनी बच्चों को जनम देनी वाली माताओं को इनाम दिया जाता था उन्हें अस्पताल में, दुकानों में, समानों पर कई तरह की छूट दी जा बच्चे पैदा करने वाली मा को चांदी का और आड़ बच्चे पैदा करने वाली मा को सोने का तमगा इस तरह से उन्हें प्रोसाहित किया जाता था कि सुध आरे रक्त वाले जर्मनी बच्चे को पैदा करें इस तरह से हम देखते हैं कि नासी समाज में महिलाओं की क्या इस्तिती थी नास्यों ने अपनी विचारधारा फैलाने के लिए मीडिया का प्रचार कला का जो प्रचार में इस्तमाल होती है जो जो चीजे जैसे तस्वीरे, फिल्मे, रेडियो, पोस्टर, नारो इन सब का बखुभी से इस्तमाल किया इसके जरिये उन्होंने नास्य यहूदियों को एक खास तरो की छवी में पेस किया गया, उन्हें दाड़ी बढ़ाये वे, काफ्तान, यानि की चोगा पहने दिखाया गया, जबकि यहूदी और बाकी जर्मनों के बीच कोई खास फर्क नहीं था, दोनों समुदाए एक दूसरे से काफी घुल मिल गए थे परंतों फिर भी यहूदियों को केचवा, चुवा, कीड़े जैसे सब्दों से संबोधित किया जाता था, उनको बिलकुल नासी समास से अलग थलग दिखाया जाता था, और जो यह परचार किया था नासीयों ने, इससे बहुत सारे लोग इस परचार के प्रभाव में आ ग नासी तोर तरीकों की जानकारी, नासी सासन के आखरी सालों में रिस रिस कर जर्मनी के बहार निकली, भीसन जो रक्त पात जर्मनी ने यहूदियों पर किया था, उसका पता दुनिया को युद खत्म होने के बाद लगा, जर्मनी की हार के बाद, जर्मन समाज अपनी दूर बाडियों में भर कर गैस चेंबरों में लिजाया जाता था और मौत के घट उतार दिया जाता था। बहुती घ्रणित वहवार किया जो की बाद में पूरी दुनिया के सामने आया। अब बचो ये पार्ट यहीं खत्म होता है। इस वीडियो में हमने देखा नासी समाज में युवाओं की स्तिति, नासी समाज में महिलाओं की स्तिति, क्या थी और महाध्वन्स हॉलो कास्ट। अब ये पार्ट खत्म हो चुका है और आगे हम जल्द ही नए वीडियो के साथ मिलेंगे और इस पार्ट की important question answer के पीडियप में आपको share करूंगी, जल्द ही हम दूसरे पार्ट के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए good bye।